हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल इस सैंवीच चटनी के साथ अगर सैंवीज़ बनाएंगे तो खाके पीद भरेगा पर दिल नहीं बलेगा एक बार गरूर बना के देख लेना मैंने यहाँ पर एक मुठी में जितना धनिया बैठेगा उतना धनिया लिया है और अच्छे से अंदाजा आने के लिए इसे कटोरी में डाल के दिखाती हूँ एसी एक कटोरी भर के धनिया ले ले इसे अच्छे से दो लिया है मैंने और अब हम मिक्सी जार में चट्मी बनाएंगे ये पूरा धनिया दो हरी मिर्जे तोड़ के डाल देंगे इसमें मैं एक बड़ा चमच मूंफली एड करूँगी तुबी प्रिसाइज ये 25 मूंफली के डाने है जब अब फर्स टाइम इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो गिन के डाल दीजे स्वादा नुसार नमक, पाव चमच जीरा, पाव चमच चपकर और आधे से थोड़ा कम नीमू का रस सिर्फ दो चमच पानी ऐड कर देंगे और इसे महीन पीस लेंगे एकदम फ्रेश ग्रीन कलर आया है ना पेस्ट के बारे में मैं और कुछ नहीं करूँगी बस आप बना लीजिए और मुझे कमेंट करके बताईए और ऐसी ही परफेक्ट रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ तिन देन टेक केर बाबाई